साथियों आपसे बहतर यह कौन समझ सकता है कि ओनेस्ट ओपिनिन का बहतर डिसीजन मेकिंग में कितना बड़ा रोल होता है कई बार हमें लोग मिलते हैं कहते हैं कि यह शेर बढ़िया है यह सक्टर बढ़िया है इसमें इन्वेस्ट कर दो लेकिन हम पहले यह देखते हैं कि वो सला देने वाला तारीफ करने वाला खुद भी उसमें इंवेस्टमेंट कर रहा है या नहीं कर रहा है यही बात इकानोमीज पर भी लागू होती है आज इंडियन इकानोमी पर दुनिया को भरोसा है इसके प्रमाण है पैंडेमिक के दुरान जब पूरी दुनिया इंवेस्टमेंट के लिए परिशान है तब भारत में रिकॉर्ड FDI और PFI आया है दुनिया का यह confidence नए स्तर पर पहुँचे इसके लिए डोमेस्टिकली भी हमें अपने इंवेस्टमेंट को कई गुना बढ़ाना है आज आपके पास हर सेक्टर में इंवेस्टमेंट के लिए संभावनाएं भी है और नए अवसर भी है साथियों निवेस का एक और पक्ष है जिसकी चर्चा आवशक है यह है रिसर्ट एंड डेवलप्मेंट आर एंडी आर एंडी पर होने वाला निवेश भारत में आर एंडी पर निवेश बढ़ाया जाना की बहुत जरूरत है अमेरिका जैसे देश में जहां आर एंडी पर 70 परसेंट निवेश प्रावेट सेक्टर का होता है हमारे यहां इतना ही पब्लिक सेक्टर द्वारा किया जाता है इसमें भी एक बड़ा हिस्सा आईटी फार्मा और ट्रांस्पोर्ट सेक्टर में है यानि आज जरूरत यह है कि आरेंडी में प्रावेट सेक्टर की भागीदारी बढ़े क्रुशी, डिफेंस, स्पेस, एनर्जी, कंस्ट्रक्शन यानि हर सेक्टर में हर छोटी बड़ी कंपनी को आरेंडी के लिए एक निश्चीत एमांट ताय करना चाहिए